चलिए हम लोग बात करते हैं यहाँ पर समय ज्ञात करना। देखिए समय ज्ञात करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, ए मिश्रधन बराबर मूलधन वन प्लस आर बटे सौ की पावर टी। ठीक है, यहां से थोड़ा संक्षिप्त आप लोग कर सकते हैं। यहां पर ये जो मूलधन आएगा वो मिश्रधन के बटे में ले सकते हो, ए बटा पी बराबर वन प्लस आर बटे सौ की पावर टी। एक और चीज है जो हमें जानना आवश्यक है, वो है कि हम लोग यहाँ पर इस पोर्शन को, वैसे तो आप ये डायरेक्ट याद रख सकते हैं, लेकिन ये जो पोर्शन है इसको आप संक्षिप्त कर सकते हैं बाई रेशियो मेथड से। एक एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं, यहां पर मान लेते हैं कि सौ रुपये मूलधन की राशि पूछ लिया जाए कितने वर्ष में यहां एक सौ इक्कीस रुपये हो जाएगी यदि ब्याज की दर यहां पर दस प्रतिशत हो, रेट यहां पर कितनी दी गई हो, दस प्रतिशत हो। तो समझिएगा यहां पर मैं सबसे पहले इस पोर्शन को हल करूंगा तो यहां पर दस परसेंट बराबर होता है एक बटे दस, बढ़ा देंगे तो क्या हो जाएगा यहां पर ग्यारह बटे दस। तो इस पूरे पोर्शन के स्थान पर मैं कितना ले लूंगा, ग्यारह बटे दस। तो देखिए यहां पर मिश्रधन मेरे पास क्या है, एक सौ इक्कीस, मूलधन कितना है सौ, तो मिश्रधन की जगह पर तो मैं लिखूंगा एक सौ इक्कीस, मूलधन के स्थान पर लिखूंगा मैं सौ बराबर वन प्लस आर बटे सौ के स्थान पर मैं लिखूंगा ग्यारह बटे दस और ऊपर लिखूंगा टी। अब मैं ये जानता हूं यहां पर कि ये जो पोर्शन है वो होता है ग्यारह बटे दस और स्क्वायर कर दूंगा, ये भी हो जाएगा ग्यारह बटे दस की पावर टी। और हम लोग जानते हैं जब आधार समान होता है तो समय घात भी समान होती है, तो मेरे पास समय आ जाएगा दो वर्ष। इस प्रकार से हम लोग क्या ज्ञात करेंगे, समय ज्ञात करेंगे। एक और एग्जाम्पल लेता हूं यहां, यदि मूलधन में चार सौ रुपये लेता हूं तो पूछा जाएगा कितने वर्ष में यही धनराशि चार सौ इकतालीस हो जाएगी, जबकि ब्याज की दर कितनी है यहाँ पाँच परसेंट। समय आपसे पूछा ही गया है। इस कंडीशन में आप लोग देखेंगे सबसे पहले पाँच परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटा बीस, बढ़ाएंगे तो क्या हो जाएगा इक्कीस बटे बीस। अब हम लोग लगाएंगे यहाँ मिश्रधन क्या दे रखा है यहाँ पर चार सौ इकतालीस, मूलधन क्या दे रखा है यहाँ चार सौ, ठीक है, इसके बाद में यहाँ पर वन प्लस आर बटे सौ, इसको लिखेंगे हम लोग यहाँ इक्कीस बटे बीस की पावर टी। अब 441 किसका स्क्वायर होता है? 21 का, और 400 किसका होता है? 20 का। हम लोग करेंगे स्क्वायर बराबर 21 बटे बीस की पावर टी। अब हम लोग देखेंगे यहाँ पे आधार समान है, आधार समान है तो समय कितना हो जाएगा? यहाँ पर दो वर्ष हो जाएगा, समय यहाँ पर दो वर्ष हो जाएगा। इस प्रकार से हम लोग समय ज्ञात कर सकते हैं। दर ज्ञात करना, दर ज्ञात करना, तो दर देखिए कैसे ज्ञात करेंगे हम लोग। देखिए दर को दो तरीके से ज्ञात कर सकते हैं। एक तरीका तो ए बराबर पी वन प्लस आर बटे सौ की पावर टी, इसमें मूलधन यहां चला जाएगा तो ए बटा पी बराबर वन प्लस आर बटे सौ की पावर टी, ए बटा पी बराबर सौ प्लस आर बटे सौ की पावर टी। इस शर्त से हम लोग क्या ज्ञात कर सकते हैं यहां? इस शर्त से हम लोग दर ज्ञात कर सकते हैं। क्या ज्ञात कर सकते हैं? दर ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल लेके देखते हैं हम लोग यहां पर। माना कि मूलधन सौ है और बोला यह गया है कि ये दो वर्ष में ये धनराशि एक सौ इक्कीस रुपये हो जाती है, तो ब्याज की दर बताइएगा, ब्याज की दर बताइए। इस कंडीशन में हम लोग देखेंगे यहाँ पर मिश्रधन देखिए ऊपर आएगा तो 121 ऊपर, मूलधन नीचे आएगा 100 नीचे, बराबर हम लोग लिखेंगे 100 प्लस आर बटे सौ, या ये कंडीशन। तो देखिए 100 प्लस आर का मान तो हमें ज्ञात करना है बटे में 100 की पावर टी यानी दो वर्ष। अब इस दो का हम लोग क्या करेंगे, यहाँ वर्गमूल लगा देंगे, तो 121 बटे सौ का तो वर्गमूल आ ही जाएगा बराबर 100 प्लस आर बटे सौ। 121 का वर्गमूल 11, 100 का वर्गमूल 10 बराबर 100 प्लस आर बटे सौ। एक जीरो से एक जीरो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे 110 बराबर 100 प्लस आर, 100 इस तरफ जाएगा, आर बराबर कितना आएगा 10 प्रतिशत, आर बराबर कितना आएगा 10 प्रतिशत होगा।
हम लोग एक, अब देखिए यहाँ पर दर ज्ञात करने का, दर ज्ञात करने का दूसरा तरीका देखते हैं। तो दूसरा तरीका क्या होगा, देखिए यहाँ पर एक तरफ लिखेंगे मूलधन, एक तरफ लिखेंगे मिश्रधन। यदि दो साल की बात है, दो वर्ष की बात हो, तो हम लोग क्या लगाएंगे यहाँ, अंडर रूट। इसके बाद में ध्यान से सुनिएगा, हम लोग क्या लेंगे यहाँ पर, अंतर। क्या लेंगे, और दर ज्ञात करने का ये अंतर ही क्या कहलाएगा, मेरा एक वर्ष का ब्याज कहलाएगा। ठीक है, अब देखिए दर ज्ञात करने का तरीका है वो होता है ब्याज बटा मूलधन गुणा सौ। अगर हम लोग बात करते हैं तीन साल की, तो यही शर्त तीन वर्ष के लिए क्या हो जाएगी, एक तरफ मूलधन एक तरफ मिश्रधन। मैं क्यूब यहां निकालूंगा, क्यूब रूट निकालूंगा। क्यूब रूट निकालने के बाद में इनका क्या लेंगे, अंतर, और यह अंतर ही मेरा एक वर्ष का क्या कहलाएगा, ब्याज। तो ध्यान से सुनिए, दर ज्ञात करने का तरीका क्या होगा, ब्याज बटे मूलधन गुणा सौ, इस तरीके से। और अगर चार वर्ष हो तो मैं यहां क्या लगाऊंगा, यहां रूट में चार लगाऊंगा, ठीक है कि नहीं है, यानी करनी चार निकालनी पड़ेगी। और पांच वर्ष हो तो करनी पांच वर्ष निकालनी होगी। इस तरीके से करेंगे। ज्यादातर जो सवाल आते हैं वो दो वर्ष या तीन वर्ष के लिए आते हैं। अब हम लोग एक एक एग्जाम्पल लेते हैं ताकि ये भी क्लियर हो जाए। देखिए एग्जाम्पल के तौर पर माना कि मूलधन मेरे पास चार सौ रुपये हैं और ये पूछा गया है कितने प्रतिशत की दर पर चार सौ इकतालीस रुपये हो जाएगा दो वर्ष में। समय है मेरे पास, समय है मेरे पास दो वर्ष, ठीक है। तो इस कंडीशन में भी देख लीजिए, पहले मूलधन लिखेंगे और फिर मिश्रधन लिखेंगे। मेरे पास मूलधन है चार सौ और मिश्रधन है चार सौ इकतालीस। दो वर्ष के लिए मुझे क्या निकालना पड़ेगा, मूलधन।
कितना आएगा? 20, कितना आएगा? 21। इसके बाद मुझे देखिए यहां ब्याज देखना पड़ेगा, 20 और 21 में कितने का अंतर है? एक का। दर निकालेंगे, ब्याज मेरे पास क्या है? एक, मूलधन कितना है? 20, गुणा में क्या आएगा? 100। 20 का भाग देंगे, 20 पंजे 100, कितना प्रतिशत आया? 5 प्रतिशत। एक और एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग यहां पर। माना कि मूलधन कितना है यहां पर? दस हजार रुपए हैं। पूछा गया है कितने वर्ष में,
सर हज़ार ही गए आपने।
माना मूलधन कितना है? हजार रुपए, और यहां पर तीन वर्ष में यह धनराशि होती है तेरह सौ इकतीस। पूछा गया है ब्याज की दर क्या होगी, तो एक तरफ लिखेंगे मूलधन, एक तरफ लिखेंगे मिश्रधन। इसका क्या निकालेंगे? एक हजार का क्यूब रूट, और इधर तेरह सौ इकतीस का भी क्या लगाएंगे? Cube root. अब हम लोग देखेंगे एक हजार का घनमूल हो जाता है दस, तेरह सौ इकतीस का घनमूल क्या हो जाता है? ग्यारह, और दस रुपये भी कितने रुपए की वृद्धि हुई है? एक रुपए की। दर ज्ञात करेंगे तो क्या होगा? ब्याज बटा मूलधन, एक बटे दस गुणा सौ। इससे देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, आर बराबर कितना हो जाएगा? दस प्रतिशत। आर बराबर कितना हो जाएगा? दस प्रतिशत हो जाएगा।